Suramere majjapammadutthana veramani sikkhapadam samadiyami. Suramere majjapammadutthana veramani sikkhapadam samadiyami.
अच्छा साथियों, जय भीम, नमो बुद्धाय।
हाँ, नमो बुद्धाय, जय भीम।
समर संघ की आज ये बैठक में जो लेखक संघ और साहित्यकार का जो संघ है उस पर भी विचार विमर्श करने का इसमें है। तो मैं जो है R G KUREEL Unnao से बोल रहा हूँ। मैंने तेरह दो उन्नीस सौ तेरह दो बाईस को एक मीटिंग, फिजिकल मीटिंग भी किया था उन्नाव में, जिसमें आर एस स्वामी जी और डॉक्टर उदयवीर सिंह जी और उमा शंकर लाल जी यहाँ लखनऊ से और हरीश रमेश चंद्रा जी शामिल हुए थे। मित्रों, समर संघ क्या है इस पर मैं जो है अपनी बात कहना चाहता हूँ। समतावादी लोगों का एक संघ है जिसे हमारे विद्वान लोगों ने झाड़ पोंछ कर हमारे सामने रखा है।
का द्वार पर
यह बुद्ध से पहले भी था।
तो लौटा था। हम्म।
समर संघ और बमर संघ, दो संघ अभी हमारे सुधीर राज साहब ने भी बताया इस पर, और बहुत अच्छी व्याख्या, वो मर्मज्ञ हैं बुद्ध धर्म धम्म के और समर संघ के। तो समर संघ समतावादी लोगों का संघ है जो पहले भी था। इसे बहुजनवाद या Ambedkar भी कह सकते हैं। स्वतंत्रता, समता, स्वतंत्रता, न्याय और भाईचारे की अवधारणा पर आधारित है। बमन संघ भी एक है जिसे हम जान लें कि समर संघ समतावादी लोगों को तो यह विषमतावादी लोगों का एक समूह है। जो बमन संघ है जिसे ब्राह्मणवाद भी कहते हैं, विषमतावादी लोगों का एक समूह है जो चतुर्वर्ण व्यवस्था पर आधारित है। इसमें ब्राह्मण को सम्मान है, बाकी अन्य वर्णों को नीच माना गया है। इसमें समता, स्वतंत्रता, न्याय और भाईचारे का अभाव है। आज के ब्राह्मणवाद या हिंदू धर्म को ही के ही का ही ये रूप है।
वर्मा।
इसके हजारों अनुषांगिक संगठन ब्राह्मणवाद और चतुर्वर्ण व्यवस्था को बनाए रखने के लिए काम कर रहे हैं।
केवल समण संघ के बारे में बोले तो अच्छा रहेगा।
समर समर संघ की आवश्यकता क्यों पड़ी? समर संघ मतलब हम लोगों का एक जो बहु समूह है, जो लुटे पिटे लोग हैं, जो मूल निवासी भारत के हैं, जिनको बहुजन भी कहा जाता है, उसका एक जो है समूह है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा की खुदाई से मिले अवशेष से इंगित करते हैं कि यहाँ के मूल निवासी मूल निवासियों की सभ्यता बहुत विकसित थी। हम लोग कला कौशल में पारंगत थे। यहाँ जात भेद नहीं था। इस ये सब मिल मिलजुल कर रहते थे। भारत से बा, भारत के बाहर से आए आर्यों ने मूल निवासियों की सभ्यता को नष्ट कर दिया, उन्हें अपना दास और गुलाम बना लिया। बाद में उन्हें चतुर्वर्ण व्यवस्था और छह हजार सात सौ तैंतालीस टुकड़ों में जातियों में बांट दिया गया। वे अपने हक हकूक की मांग न कर सके, इसके लिए उन्हें पढ़ने लिखने, अस्त्र शस्त्र रखने और संपत्ति रखने से वंचित कर दिया गया।
इसके बाद जो है यहाँ पर जो है तथागत बुद्ध का अवतरण हुआ। उन्होंने एक धम्म की खोज किया जिसमें समता, स्वतंत्रता, न्याय और भाईचारा था। एकता पर आधारित ये धम्म इतना विकसित हुआ कि भारत को सोने की चिड़िया कहा जाने लगा। भगवान बुद्ध के जाने के बाद सम्राट ashok ने इस धम्म को सारी दुनिया में फैलाया और इसको प्रतिपादित करने के लिए स्वयं भी बुद्ध धर्म ग्रहण किया। इसके बाद जो है बहुत दिन तक यह चलता रहा। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि शुंग क्रांति हुई, एक अंतिम बौद्ध राजा बृहद्रथ के सेनापति पुष्यमित्र शुंग जो ब्राह्मण था ने उस राजा को मारकर यहाँ पर ब्राह्मण धर्म की पुनः स्थापना किया और बहुत दिनों तक यहाँ पर जो है शासन करता रहा।
यहाँ ठंडा नहीं है।
इसके बाद
कैसा आ गई?
हमारे
महाराष्ट्र में गर्मी है, हो यहाँ ठंडा, महाराष्ट्र में गर्मी।
भीमसेन जी एक मिनट सर, भीमसेन जी अपना माइक बंद करो प्लीज।
पुष्यमित्र शुंग
दूसरे साथी कृपया अपना माइक ना खोले, म्यूट रखे।
पुष्यमित्र शुंग
हाँ जी सर, कंटिन्यू प्लीज।
भारत की ब्राह्मण धर्म के पनपने के बाद भारत की दुर्दशा हो गई और यहाँ पर बहुजनों को दास और गुलाम फिर बना लिया गया। हमारे पुरखों का कार्य, भारत में बहुजन जातियों की दीनहीन दशा से व्यथित होकर महामना ज्योतिबा फूले, पेरियार रामास्वामी नायकर, नारायण गुरु, गाडगे महाराज आदि बहुजन नायकों ने अपने स्तर से बहुत सा कार्य किया, परंतु बाबा साहब डॉक्टर Ambedkar ने बहुजन जातियों की दशा और दिशा को चिंतन मनन कर उसका इलाज ढूंढा। उन्होंने छह हजार सात सौ तैंतालीस जातियों को एस सी, एस टी और ओ बी सी में समेटा। संविधान में एक वोट का अधिकार, राजनीतिक प्रतिनिधित्व, सरकारी नौकरियों में प्रतिनिधित्व, प्रोन्नतियों में आरक्षण, शिक्षा संपदा में समुचित भागीदारी के तमाम प्राविधान संविधान में किए। संविधान लागू होने के बाद बहत्तर साल बाद आज लगभग हम आज लगभग उनतीस लाख संगठनों में पुनः बट गए। दो हजार छह सौ अट्ठानवे पंजीकृत राजनीतिक दलों में भी लगभग दो हजार बहुजन हितैषी दल हैं। एक सौ इकतीस सांसद, ग्यारह सौ विधायक के होने के बावजूद हमारा संविधान जलाया गया, आरक्षण खत्म कर दिया गया, सरकारी सेवाओं को, सरकारी संस्थानों को औने पौने दामों में निजी हाथों में बेचकर सरकारी नौकरियों को खत्म कर दिया गया। रेप मर्डर की घटनाएं बेतहाशा बढ़ रही हैं, परंतु हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं। ऐसी स्थिति में हमारे बुद्धिजीवियों ने इस पुराने समण संघ को झाड़ पोंछ कर निकाला और विकल्प दिया कि अगर हम सब एक हो जाएं तो इस देश का कोई भी व्यक्ति हमारे अधिकार, संवैधानिक अधिकारों को नहीं छू सकता।
मित्रों, समर संघ कैसे चलाएं? जुड़ेंगे, जोड़ेंगे, जिद जुड़ने की, जब जुड़ेंगे तब जीतेंगे, जितना जुड़ेंगे उतना जीतेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे, जो जुड़ेंगे वो जीतेंगे। जुड़ो और जीतो। हम सब बाबा साहब और महापुरुषों के संघर्षों के परिणाम स्वरूप सम्मान पूर्वक जीने की स्थिति में आए हैं। हमारा हमारी विरासत तथागत बुद्ध, सम्राट ashok और महान संतों महापुरुषों का महान संतों और महापुरुषों को जान पाए हैं, उनके आदेशानुसार पे बैक टू सोसाइटी के लिए समर्पित हैं। इस समर संघ को मजबूत बनाने के लिए इसके कई घटक संघ बनाए गए हैं, जैसे बड्डा समर संघ, वकील समर संघ, लेखक, साहित्यकार, कलाकार समर संघ आदि। कोई चंदा हम नहीं लेते। समर संघ we the people public से कोई पैसा नहीं लेता, ना ही कोई सदस्यता शुल्क लेता है, ना ही चंदा, ना ही पर्ची काटता है, न रसीद बुक देता है। अगर कोई आपसे चंदा मांगता है तो वह धोखेबाज है, आप उससे सावधान रहें। समर संघ राज समर संघ कभी राजनीति नहीं करता। समर संघ का कोई व्यक्ति राजनीति नहीं करेगा और न ही इसको उसमें जाएगा। यदि किसी को राजनीति करना है तो समर संघ की सदस्यता छोड़ कर जा सकता है, उसे कोई मनाही नहीं है। समर संघ समर संघ के बैनर तले जब जाति पाति में बटे सभी लोग इकट्ठा हो जाएंगे तो हमारी समस्याएं एक साथ हल हो जाएंगी। ये समर संघ का कंसेप्ट है। मित्रों, आज चूंकि कलाकार और जो है साहित्यकारों का दिन है, इसलिए मैं आपसे बताना चाहूंगा कि मैं भी एक साहित्यकार हूं। मेरी तीन पुस्तकें अभी अभी छप चुकी हैं, जिसमें बहुजन हुंकार और जिंदगी की सिलवटें आत्मकथा और बहुजन दोहावली, ये तीन नई किताबें अभी भी छपी हैं जो आप जो है अमेजन से भी मंगा सकते हैं। आज मैंने ये कंसेप्ट आपके सामने रखा और जो मैंने सुना, समझा, वो जाना। आज मैं पचास साल से लगभग मैं भी जो है राजनीति के राजनीतिक, सामाजिक तमाम तरह के संगठनों से जुड़ा रहा हूँ और इसको मैंने सब छोड़ दिया। अब मेरे को समझ में आया है कि समर संघ ही एकमात्र विकल्प है। अगर हम जुड़ेंगे, सब इकट्ठे होकर के अपनी समस्याओं का हल चाहेंगे तो निश्चित रूप से इस संघ के नीचे हो जाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी में विराम लेता हूँ। जय भीम, नमो बुद्धाय।
बहुत बहुत साधुवाद सर, बहुत बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधुवाद कुरील जी।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi sangham saranam gacchami.
Dutiyampi sangham saranam gacchami.
Tatiyampi buddham saranam gacchami.
Tatiyampi buddham saranam gacchami.
Tatiyampi dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi sangham saranam gacchami.
Tatiyampi sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu, sadhu.